Hello friends, welcome back to Active Mind. तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे देख रहे थे VACAB विथ NMEMONICS सीरीज। तो आज उसी सीरीज को हम फिर से कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे कुछ इंटरेस्टिंग फनी ट्रिक्स के साथ VACAB को याद करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला वर्ड है हमारा एसिनाइन। एसिनाइन तो फ्रेंड्स इसके लिए इसका मीनिंग क्या होता है? मूर्ख। अब यहाँ पे देखिए कि आप क्या लगाएंगे, एस ए नाइन। आप इसको छोड़िए, जैसे यहाँ पे है मूर्ख आदमी ऐसे पूछने पर नाइन का पहाड़ा शुरू कर देता है सुनाना। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं एस ए नाइन मीन्स मूर्ख, या फिर आप ऐसे बोलो ऐसी नाइन मूर्ख पड़े हैं इस दुनिया में, ऐसी नाइन मूर्ख पड़े हैं इस दुनिया में। क्या बोलेंगे आप? ऐसी नाइन मूर्ख पड़े हैं इस दुनिया में, यानी ऐसे नाइन मूर्ख पड़े हैं इस दुनिया में, यानी क्या हो गया, ऐसे नाइन मीन्स मूर्ख। तो आप इसको याद रखना। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका जो सिनोनिम है वो है एक ऑब्स्टिनेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑब्स्टिनेट। और दूसरा है स्टूपिड, ये तो सभी जानते हैं लगभग। फूलिश, फूल मीन्स मूर्ख, ये भी हम जानते हैं। तो आप इसको याद रखना, ऑब्स्टिनेट मीन्स क्या होता है, मूर्ख, यानी ये एस नाइन का सिनोनिम हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा एसे। एसे, एसे का हिंदी क्या होता है? वैसे तो एसे का हिंदी हम अगर यहाँ पे रहता है E डबल एस ए वाई, इसका मीन्स होता है निबंध। लेकिन अगर यहाँ पे A double S A Y है तो इसका मीन्स होता है परीक्षण करना, यानी किसी को जज करना, उसका एग्जामिनेशन लेना। तो यहाँ पे देखिए एसे, एसे यानी परीक्षा में एसे अवेयरनेस के परीक्षण के लिए दिया जाता है, यानी परीक्षा में एसे अवेयरनेस के लिए, अवेयरनेस के परीक्षण के लिए दिया जाता है। यानी एसे मीन्स क्या हो गया, परीक्षण करना, और इस एसे मीन्स क्या होता है, निबंध। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसका सिनोनिम क्या है, अटेम्प्ट, अप्लाई, क्यूपेल, एग्जामिनेशन, कुपिलेटेस, कुपिलेशन। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज़ आप याद रखिए, आपसे कभी ये भी पूछा जा सकता है कि एग्जामिनेशन का सिनोनिम क्या होता है। तो आप क्या बोलेंगे, एग्जामिनेशन का सिनोनिम कुपिलेशन, कुपिलेशन। आप इसको या फिर क्यूपेल, इसको भी याद रखेंगे आप। यहाँ पे देखिए क्यूपेल, क्यूपेल, यहाँ पे L A T I O N extra जुड़ गया, तो आप क्यूपेल या क्यूपेलेशन याद रखना। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे एसेंट। हमारा नेक्स्ट वर्ड क्या है, एसेंट। एसेंट मीन्स क्या होता है, स्वीकृति, यानी ऐसा सेंट। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बहुत लंबा ही लिंक है। मेरी गर्लफ्रेंड ने ऐसा ही बहुत बढ़िया खुशबू वाला सेंट लगाया हुआ था, ऐसा सेंट लगाया हुआ था, तभी तो मैंने उससे पहली बार बात करके उसे स्वीकार कर लिया था। या फिर आप यहाँ पे दूसरी तरह से याद करिए कि ऐसा सेंट मुझे बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं इसे स्वीकार करता हूँ। ऐसा सेंट, ऐसा सेंट, एसेंट, एसेंट, ऐसा सेंट, ऐसा सेंट मुझे बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं इसे स्वीकार करता हूँ। तो फ्रेंड्स, एसेंट मीन्स क्या हो जाएगा, स्वीकृति। अब इसका सिनोनिम क्या है, एक्विशेंस, Concede, consent, yield, agreement. तो आप सिनोनिम भी याद रखना फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे हम VACAB तो टेन ही करते हैं, लेकिन इसके साथ इसका सिनोनिम वगैरह मिला के यहाँ पे तीस से चालीस वर्ड हो जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ज़रूरी नहीं ये हमको एक बार में याद हो जाए, तो जब हम डेली के डेली देखते रहेंगे तो धीरे धीरे हमको बहुत सारा मीनिंग याद हो जाएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा एसिडुअस। एसिडुअस, अब एसिडुअस मीन्स क्या होता है? Hard working. Assiduous means hard working, यानी इसका की कैसे लगाएंगे? एस दस, एस दस, यानी एस दस, यानी हार्ड वर्क करने वाले लोग गधे की तरह दस दस घंटे काम करते हैं, यानी ऐसी दस, ऐसे दस हार्ड वर्किंग, यानी एसिडस मीन्स हार्ड वर्किंग। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? अटेंटिव। अटेंटिव मीन्स भी क्या होता है? हार्ड वर्किंग, यानी जो कि बहुत परिश्रम करता है उसे हम बोलेंगे वो, वो बहुत ही अटेंटिव है, बहुत ही हार्ड वर्किंग है, बहुत ही परिश्रमी है, कांस्टेंट है, शेड्यूलस है, परसिवरिंग है, डिलीजेंट है। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स डिलीजेंट आ गया। अब जब हम डी वाले सिनोनिम में पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम डी से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे आप सीख लीजिए इसको भी, डिलीजेंट, इसका हम कैसे की लगाएंगे? जहाँ पे friends G E N T, gent, gent means क्या होता है? पीपल, यानी लोग। तो आप क्या बोलेंगे? दिल्ली, दिल्ली मीन्स जो हमारी राजधानी है, दिल्ली जेंट, यानी दिल्ली के लोग बहुत ही हार्ड वर्किंग हैं, यानी दिल्ली जेंट, यानी दिल्ली की जन, जेंट मीन्स जनता समझ लीजिए या लोग समझ लीजिए, क्योंकि लोग ही तो जनता होते हैं। तो आप क्या बोलेंगे? डिलीजेंट मीन्स हार्ड वर्किंग, यानी दिल्ली के जेंट, दिल्ली के लोग बहुत ही हार्ड वर्किंग, यानी डिलीजेंट मीन्स क्या हो जाएगा? हार्ड वर्किंग। तो आप ऐसे करके इसको याद रख सकते हैं। तो आप इसको, ये फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो या, इसको याद रखना, इसको सिनोनिम भी याद रखना। Assiduous means hard working, attentive means भी hard working, constant, sedulous, persevering, diligent, इन सब का मीनिंग होता है हार्ड वर्किंग। तो आपसे कभी भी सिनोनिम के रूप में इसको पूछा जा सकता है। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट भी हमारा वही है एसिडुअस, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग ट्रिक लगाया गया है, तो आप इसको छोड़ दीजिए, ये तो आपको उम्मीद करते हैं याद हो ही गया होगा कुछ ना कुछ तो। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एश्वेज, एश्वेज, लेकिन इसका मीन्स होता है क्या? शांत करना। अब यहाँ पे आप की कैसे लगाएंगे? यहाँ पे देखिए आया योर एज, हो सकता है आपको कन्फ्यूजन हो जाए क्यों, क्योंकि यहाँ पे your age ऐसे है, तो आप इसको सिंपली समझिए, आंसू, आंसू किसी का नाम हो सकता है, आंसू एज, यानी आंसू का एज, यानी आंसू की एज सुनकर बड़ी खुशी नहीं शांति मिली, यानी आंसू की एज जानकर बहुत शांति मिली, आंसू की एज जानकर हमको बड़ी शांति मिली। क्या बोलेंगे हम? आंसू की एज जानकर, आंसू की एज जानकर हमको बहुत शांति मिली। तो आप ऐसे करके इसको याद रख सकते हैं।
यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आशु एज, आशु एज का सिनोनिम क्या हो जाएगा? काम। काम मीन्स शांत रहना, रिलीव मीन्स शांति, अपीज मीन्स शांति, मिटिगेट मीन्स शांति, सेटिस्फाई मीन्स शांति। तो आप सारा याद रखना क्योंकि आपसे कभी भी इसको सिनोनिम एंटोनिम के रूप में भी पूछा जा सकता है। मान लीजिए आपसे मतलब ऐसा कोई वर्ड दे देंगे जिसका मीन्स होता है अशांति, तो वहाँ पे क्या होगा, यहाँ से कोई तीन उठा लेंगे तो इसका मीन तो शांति होगा, लेकिन हमको ढूंढना रहेगा अशांति का, तो ऐसे करके हम उसको एलिमिनेट करके लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप, आप बस याद करते जाइए, आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा किसी भी एग्जाम में। और VACAB तो मतलब VACAB के माध्यम से आप दो तीन नंबर फ्री में ले सकते हैं अगर आपको ये याद रहेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एस्ट्यूट मीन्स क्या होता है, इंटेलिजेंट। आप अब इसको कैसे याद रखेंगे, एक तो ये है असाइंस ट्यूटर, असाइंस ट्यूटर, लेकिन ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है तो आप इसको छोड़ दीजिए। आप यहाँ पे मान लीजिए जैसे आप किसी को सुनेंगे, किसी का नाम होता है स्तुति, स्तुति होता है नाम, तो आप इसको ऐसे पढ़िए, आ स्तुति, आ स्तुति, आ स्तुति, यानी स्तुति बहुत ही इंटेलिजेंट है, स्तुति इंटेलिजेंट है, स्तुति इंटेलिजेंट है, यानी स्तुति मीन्स इंटेलिजेंट। ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, स्तुति बहुत ही स्किल्ड है, ईगल आइड है, कनिंग है, विली है, क्राफ्टी है, सबका मीन्स होता है इंटेलिजेंट। यहाँ पे आप और एक वर्ड देख लीजिए, प्रूडेंट। प्रूडेंट मीन्स भी होता है इंटेलिजेंट, तो ये भी कभी-कभी पूछा जाता है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। इंटेलिजेंट का सिनोनिम प्रूडेंट या फिर skilled, eagle eyed, cunning, wily, crafty, ये सब आप याद रखना। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे आटोन, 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 तो इसका मीन्स क्या होता है, प्रायश्चित। आप इसको छोड़ दीजिए, आपको मैं थोड़ा सिंपल सा बताती हूँ। आप इसको कैसे पढ़ेंगे, ऑटो ने, ऑटो ने, यानी ऑटो ने पढ़ेंगे आप इसको। अटोने पढ़िए या एटॉन पढ़िए, वैसे तो इसका जब हम सही सही प्रोनाउंस करेंगे तो एटॉन, एटॉन ऐसे करके, लेकिन यहाँ पे हम मीनिंग याद करने के लिए इसको क्या बोलेंगे, ऑटो ने, ऑटो ने, यानी ऑटो ने साइकिल वाले को टक्कर मार दी, उसके बाद उसने बहुत प्रायश्चित किया, यानी ऑटो वाले ने उसको टक्कर मार के बहुत प्रायश्चित किया कि ओह सॉरी मुझसे गलती हो गया, कैसे मैंने कर दिया, उसी तरह से यानी ऑटो ने उसको टक्कर मार के बहुत ही प्रायश्चित किया, यानी ऑटोने मीन्स यानी एटॉन मीन्स क्या होता है, प्रायश्चित। अब इसका सिनोनिम क्या है, expiate, expiate, appease, agreed, propitiate, pay. तो फ्रेंड्स ये सब आप याद रखिए। जब हम यहाँ पे पढ़ेंगे फ्रेंड्स पी से तो ये सब वर्ड फिर से आएंगे, तो आपको ये जो है यहाँ पे सिनोनिम के रूप में दिखेगा। इस तरह से आपको हर एक वर्ड आपके जुबां पे रट जाएगा, तो आप उसकी गलती वो मतलब उसका टेंशन मत लीजिए, आप बस वीडियो को देखते जाइए। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एट्रोफी, एट्रोफी मीन्स क्या होता है? पुराना होकर खराब होना, पुराना होकर खराब होना। तो यहाँ पे आ ट्रॉफी यानी एक ट्रॉफी, आ ट्रॉफी ऐसे करके आप इसको की देखिए और यहाँ पे हम उसका लिंक कैसे लगाएंगे, आ ट्रॉफी ऐसे है ना, यानी ए ट्रॉफी, ए ट्रॉफी, एक ट्रॉफी, यानी ट्रॉफी के अलावा, एक ट्रॉफी के अलावा सारी चीज़ें पुराना होकर ख़राब हो जाती हैं, यानी एट्रोफी मीन्स पुराना होकर ख़राब हो जाना। इसका फ्रेंड सिनोनिम क्या है? ड्विंडल, ड्विंडल, ड्विंडल। तो इसको आप याद रखना। अब देखिए friends, attrition, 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 attrition means क्या होता है फ्रेंड्स? रगड़, यानी किसी भी दो चीज़ का आपस में रगड़, यानी उसमें अट्रैक्शन, यानी एट्रिशन मीन्स क्या? अट्रैक्शन। आप इसका की लगाइए, लेकिन इसका प्रोनाउंस और स्पेलिंग याद रखना, एट्रिशन है। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे, लिंक कैसे लगाएंगे? जब दो चीज़ों में ज़्यादा अट्रैक्शन होता है तो उनमें रगड़ पैदा हो जाती है, यानी जब उसमें, जब किसी भी दो चीज़ में एट्रिशन होता है, आप यहाँ पे अट्रैक्शन नहीं बोलना, बोलना एट्रिशन होता है, एट्रिशन होता है, तो क्या होता है उसमें रगड़ पैदा हो जाता है। और इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? एब्रेजन, फ्रिक्शन। फ्रिक्शन मीन्स क्या होता है? घर्षण। तो आप इसको याद रखना। एट्रिशन का सिनोनिम क्या हो जाएगा? एब्रेशन, फ्रिक्शन, एब्रेशन, फ्रिक्शन। तो देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट देख लेते हैं। तो सॉरी फ्रेंड्स, इस वीडियो में यहीं तक देखते हैं, बाकी का देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.